हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। आज मैं आपके लिए missing number के Latest TCS Pattern 2022 SSC CGL 2022 tier 1 में पूछे हुए क्वेश्चंस लेके आया हूं। ये आपके पांच क्वेश्चंस आपके पूछे गए थे और मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चंस हैं। जो भी SSC CGL 2022 mains की तैयारी कर रहा है उन सभी से एक रिक्वेस्ट है, आपको क्या करना है, इस, ये क्वेश्चन को पहले खुद से करना है। जो भी क्वेश्चन आपको दिख रहे हैं पहले खुद से करना, आप देखो कि आपसे ये हो रहा है या नहीं हो रहा है, क्योंकि एग्जाम में आपको यही मिलने वाला है। पहला क्वेश्चन आपके सामने ये है, दूसरा ये है, तीसरा आपके सामने ये है और चौथा ये है, पांचवा ये है। तो आप सभी को ये खुद से करना है। ये क्वेश्चन करने से पहले मैं बता दूं कि इसमें जो पैटर्न है वो मैंने पहले भी आपको करवाया है, पहले भी इस पैटर्न पर क्वेश्चन पूछे गए हैं और मैंने ये भी बोला है कि आपको उन्हें ध्यान में रखना, उन्हें अलग से नोट करना अगर आपको कोई भी नया पैटर्न लगता है। तो आप सभी ने ये क्वेश्चन खुद से कर लिया होगा। तो अब मैं यहाँ पे आपको इसका सॉल्यूशन बताता हूँ। क्वेश्चन देखो क्या पूछा गया, दिए गए पैटर्न का ध्यानपूर्वक अध्ययन करें, उस संख्या का चयन करें जो प्रश्न चिन्ह को प्रतिस्थापित करेगी। तो आपको यहाँ पे बताना है कि इस क्वेश्चन मार्क की जगह क्या आएगा। नीचे नोट में यही लिखा है कि आपको जो भी ऑपरेशन करने हैं वो आपको होल नंबर पर करने हैं, नंबर को ब्रेक नहीं करना है। तो आप देखोगे फर्स्ट रो में यहाँ पे लिखा है, मैं क्वेश्चन यहाँ पे लिख देता हूँ। फर्स्ट रो में यहाँ पे लिखा है 18 9 27, यहाँ पे लिखा है 40 36 140 सेकेंड रो में, और थर्ड रो में है 40 13 क्वेश्चन मार्क। अब आप सोचो आपने खुद से कर लिया होगा। अब मैं आपको बताऊंगा आपको पैटर्न यहाँ पे ये ढूंढना है कि इसमें क्या पैटर्न होगा। आप क्वेश्चन मार्क क्या है तो आप थर्ड नंबर लाने की सोचेंगे, ठीक है। थर्ड नंबर कैसे आएगा, बड़ा नंबर भी है। अब आपके पास जो नंबर है वो आपके पास 18 है, 9 है, 27 है। अब आपको ये सोचना है कि इन दो नंबरों से आप 27 कैसे लाओगे। तो यहाँ पे जो पैटर्न है आप देख सकते हो, इनको ऐड करके आप ला सकते हो, 18 9 27 होता है, लेकिन सेकेंड रो में भी सेम पैटर्न होना चाहिए, जबकि वहाँ ऐसा है नहीं, तो ऐड करके नहीं है, ठीक है। मल्टीप्लाई करके देख सकते हो, स्क्वायर देख सकते हो। अब मैंने यहाँ पे देखो पैटर्न क्या है, अगर आप यहाँ पे देखोगे सेकेंड नंबर को आप 5 से मल्टीप्लाई करते हो, 9 पंचे 45, और इसमें से 18 माइनस करते हो तो आपको 27 मिल जाता है। सेम आप देखोगे सेकेंड नंबर 36 को 5 से मल्टीप्लाई करते हो तो आपको मिलेगा यहाँ पे कितना, इसमें से आप फर्स्ट नंबर माइनस करते हो 40, 36 को 5 से मल्टीप्लाई करोगे तो आपको 180 मिलेगा, इसमें से 40 माइनस करोगे तो आपको 140 मिल जाएगा। सेम आप यहाँ लगाओगे, 13 को 5 से मल्टीप्लाई किया, तेरह पंचे पैंसठ, और इसमें से पहला नंबर 40 माइनस कर दिया, पैंसठ माइनस चालीस, तो उसे क्या मिल गया 25। अब ये जो क्वेश्चन है काफ़ी लोगों ने पूछा भी था, कई लोग कह रहे थे कि ये गलत क्वेश्चन है तो इसे ऑब्जेक्शन करना चाहिए। तो अब देखो इसमें पैटर्न क्या है, तो आप सभी ने पैटर्न देख लिया होगा। जनरल पैटर्न क्या है, अगर हम सेकेंड नंबर को 5 से मल्टीप्लाई करते हैं और इसमें से पहला नंबर माइनस करते हैं तो हमें थर्ड नंबर मिल जाता है।
अब ये आपको ध्यान में रखना है, तभी तो आप वहाँ पे सोच पाओगे, ठीक है। इसीलिए तो प्रैक्टिस की जाती है पहले। और वहाँ पे अब देखो जैसे मैंने यहाँ पे पाँच से मल्टीप्लाई किया, ज़रूरी नहीं है कि हर जगह पाँच से मल्टीप्लाई हो, हो सकता है दोनों नंबर को किसी नंबर से मल्टीप्लाई करके माइनस करके तीसरा नंबर मिल रहा हो। तो ऐसे क्वेश्चंस काफ़ी पूछे गए थे missing number के इससे पहले, तो आपको ये ध्यान में रखना है और ये सोचना आपको ये है कि किस नंबर से मल्टीप्लाई आपको करना है और किसे करना है। जैसे मल्टीप्लाई कर रहे हैं, एक नंबर को मल्टीप्लाई किया, दूसरे को डिवाइड भी कर सकते हैं, तो यही आपको देखना है एग्जाम में, जैसा क्वेश्चन आता है वैसे ही आपको पैटर्न सोचना है। बस आपको आपको ध्यान में रखना है कि मल्टीप्लाई करके भी आपका माइनस करके आ रहा है, हो सकता है मल्टीप्लाई किया यहाँ पे ऐड हो गया फिर आपका थर्ड नंबर आए, ऐसे हो सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, आप सभी ने किया होगा। तो यहाँ पे अगर आपने किया है कोई भी क्वेश्चन में, अगर आपको दूसरा पैटर्न सोच आता है खुद से करोगे तो उसे कमेंट में आपको जरूर करना है। अब इस क्वेश्चन को करो, यहाँ पे देखो ये भी अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। यहाँ पे जो पैटर्न है ना, ये एक तरीके के पैटर्न है, पांच ही क्वेश्चंस पूछे गए हैं, लेकिन मेंस के लिए बहुत अच्छे क्वेश्चंस हैं, आपको ध्यान में रखना है। एकदम से लॉजिक आपके माइंड में नहीं आएगा, इसलिए आपको ये माइंड में ध्यान में रखना है कि ये भी हो सकता है मल्टीप्लाई करके। अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे क्या है, पंद्रह ग्यारह तैंतालीस है, तो यहाँ पे क्या पैटर्न है, तो यहाँ पे देखोगे पहले रो में जो पैटर्न है, अगर मैं पहले नंबर को आठ से मल्टीप्लाई करूँ पंद्रह अट्ठा, और दूसरे नंबर को किससे, सात से मल्टीप्लाई करूँ तो पंद्रह अट्ठा एक सौ बीस होता है, ग्यारह सत्ते सतहत्तर होता है। तो आप यहाँ पे देखोगे आपको थर्ड नंबर मिल जाएगा फोर्टी थ्री। अब आप देखोगे कि मुझे कैसे पता चलेगा आठ से मल्टीप्लाई करना है सात से, यही तो आपको करना है, इसी चीज़ के तो नंबर है, यही सोचने के तो नंबर है लॉजिक के। अगर सीधे आपको पता चल जाए कि यार मुझे यही करना है तो फिर तो सभी कर लेंगे। तो यही आपको सोचना है कि किसे किससे मल्टीप्लाई करना है, आपको देखना पड़ेगा। कहीं पे ऐसा होगा एक को चार से कर रहे होंगे, दूसरे को पाँच से कर रहे होंगे, एक को छः से, दूसरे को सात से, एक को तीन से, दूसरे को दो से, ऐसे क्वेश्चंस यहाँ पे ज़्यादा पूछे जा रहे हैं। अब सेम मैं यहाँ लगाऊंगा, यही पैटर्न यहाँ पे मैं लगाऊंगा, तो आप देखोगे तेरह अट्ठे एक सौ चार माइनस आठ सत्ते छप्पन, तो एक सौ चार में से मैं छप्पन माइनस करता हूँ तो आपको क्या मिल जाएगा, आप देखोगे यहाँ पे फोर्टी एट मिल जाएगा। तो सेम पैटर्न आपको यहाँ पे लगाना है, नौ अट्ठा बहत्तर और इसमें से सात सत्ते उनपचास, बहत्तर में से उनपचास माइनस आप करोगे तो आपको कितना मिलेगा यहाँ पे, बारह में से आप देखोगे नौ जाएगा तीन और यहाँ पे छः में से चार दो, तो ट्वेंटी थ्री इसका आंसर आएगा, जो कि आपका फर्स्ट ऑप्शन है। ठीक है, पैटर्न समझ में आ रहे हैं क्या पैटर्न है। अगर जनरल पैटर्न की बात की जाए तो पहले को आठ से मल्टीप्लाई किया, सेकंड को सात से मल्टीप्लाई किया तो मुझे क्या मिला, थर्ड नंबर मिला। अब आप सभी पहले खुद से करोगे तो आप कुछ और भी सोच सकते हो। अब जैसे मैंने यहाँ पे मल्टीप्लाई वाले लॉजिक सोचे, क्योंकि मुझे पता है कि जो टीसीएस है वो मल्टीप्लाई में ज़्यादा क्वेश्चंस दे रहा है, तो मेरा माइंड सीधे यहाँ पे यही किया कि ये ऐसे आ सकता है थर्ड नंबर, क्योंकि स्क्वायर करके मुझे दिख नहीं रहा था। हो सकता है आप पंद्रह का स्क्वायर करो, इलेवन का स्क्वायर करो, माइनस करो तो आपको फोर्टी थ्री मिले। ऐसा भी हो सकता है कि प्लस ऐड करो फिर उसे डिवाइड करो तब आपको फोर्टी थ्री मिले। तो पहले आपको खुद से ज़रूर करना है, इस पैटर्न को ध्यान में रखना है ताकि आप अगले जो क्वेश्चंस आएँ उनको आप आसानी से कर सको। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट देखोगे यहाँ पे देखो एक सौ बासठ दो सौ तैंतालीस है। अब मुझे ये वाला नंबर चाहिए बीच वाला, तो बढ़ते हुए क्रम में यहाँ है तो मैं इस तरीके से यहाँ पे जा सकता हूँ कि यहाँ से मुझे दो सौ तैंतालीस। ये आसान क्वेश्चन है, इसे सभी कर लोगे। आप देखोगे अगर हम नौ का स्क्वायर, ठीक है, नौ का स्क्वायर इक्यासी होता है, इसमें हम ये 162 ऐड कर दे तो मुझे ये पहला नंबर मिल जा रहा है दो सौ तैंतालीस, ठीक है। तो पैटर्न क्या हो गया, पैटर्न ये हो गया कि अगर हम थर्ड का स्क्वायर कर रहे हैं प्लस सेकेंड नंबर ऐड कर रहे हैं तो हम मुझे फर्स्ट नंबर मिल रहा है। इस तरीके से मैं जा सकता हूँ, या मैं इसे ऐसे बोल सकता हूँ कि मैंने दो सौ तैंतालीस में से आपका थर्ड नंबर माइनस किया, क्योंकि मुझे बीच में चाहिए, तो मैं ये बोलता हूँ दो सौ तैंतालीस में से मैंने थर्ड का स्क्वायर, नौ का स्क्वायर माइनस किया तो मुझे बीच वाला नंबर मिला। आप इस तरीके से बोल लो इक्यासी, तो मुझे बीच वाला नंबर मिल गया वन सिक्सटी टू। पैटर्न क्या हो गया, पैटर्न ये हो गया पहले नंबर में से थर्ड का स्क्वायर माइनस किया तो मुझे सेकंड नंबर मिल रहा है। तो ये पैटर्न आप लगा लो ताकि आपके समझ में आ जाए, क्योंकि बीच में चाहिए। तो इसी तरीके से मैंने एक सौ आठ में से छः का स्क्वायर माइनस किया, छः का स्क्वायर छत्तीस, तो मुझे कितना मिल जाएगा, सेवेंटी टू मिल जाएगा। तो यही पैटर्न मैं यहाँ पे लगाऊंगा, यहाँ पे लगाऊंगा फोर्टी एट में से चार का स्क्वायर माइनस करूंगा तो चार का स्क्वायर कितना होता है सोलह, तो अड़तालीस में से सोलह माइनस करूंगा तो मुझे कितना मिल जाएगा, यहाँ पे बत्तीस मिल जाएगा। तो इसका राइट आंसर आपका क्या होगा, बत्तीस होगा, जो कि आपका थर्ड ऑप्शन है, ठीक है। आसान क्वेश्चन है, इसे तो आप सभी कर लोगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, इसे करो, छः नौ नब्बे है, बारह आठ एक सौ बीस है, इसे आप करो, ठीक है। अब देखो यहाँ पे क्या है, मुझे नब्बे चाहिए। अब मुझे पता है कि नब्बे का मुझे क्या करना है, मुझे फैक्टर करके आप देख सकते हो, टेबल आपको याद होनी चाहिए। जैसे मुझे पता है नब्बे पंद्रह छक्का नब्बे होता है। अब पंद्रह छक्का नब्बे होता है तो मुझे ये सोचना है कि पंद्रह कैसे आएगा, छः कैसे आएगा। तो आप देखोगे सोचना कहाँ से, जो आपके सामने नंबर हैं, आप देखोगे छः नौ नब्बे है, तो सोचना यहीं से। अगर मैंने कहा कि पंद्रह छक्के नब्बे होता है तो मेरे पास ये दो नंबर है, इन दोनों को ऐड कर लेता हूँ। छः प्लस नौ को ऐड किया तो मेरे पास कितना आया, पंद्रह आया। पंद्रह को मैंने छः से मल्टीप्लाई किया तो मुझे क्या मिल गया, नब्बे मिल गया। अब ये छः जो हो सकता है फिक्स नंबर भी हो सकता है, या ऐसा भी हो सकता है पहला नंबर भी हो सकता है। हम नेक्स्ट में करके देख लेते हैं। तो नेक्स्ट में सेम पैटर्न लगाएंगे, बारह प्लस आठ को हम ऐड करेंगे तो बीस आएगा, बीस को हम छः से मल्टीप्लाई करें तो एक सौ बीस मिल जाता है, यानी कि छः जो है ये फिक्स नंबर है। नेक्स्ट में आप देखोगे तेरह प्लस छः को आप ऐड करोगे तो आपके पास कितना आएगा, उन्नीस आएगा। इसे आप छः से मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आ जाएगा, उन्नीस छक्का कितना होता है, एक सौ चौदह, जो कि आपका फर्स्ट ऑप्शन है। ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। समझ में आया क्या पैटर्न चलना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, लास्ट क्वेश्चन है, इसका पैटर्न आप सभी कर लेना, अब तक आपने किया है तो आप सभी पहले खुद से करना। मैं ये समझ रहा हूँ कि आप पहले कर लिया होगा, सभी ने कर लिया होगा, क्योंकि अभी तक आपने चार क्वेश्चन कर लिए हैं, उसी में से आपको ये पैटर्न मिलेगा। तो यहाँ पे आप देखो क्या पैटर्न है, बारह सात बत्तीस, ठीक है, मुझे बत्तीस चाहिए। अब मैं कैसे ला सकता हूँ, मैं बारह और सात को सोचूंगा कि किस नंबर से मल्टीप्लाई करूँ। तो आप देखो यहाँ पे कैसे करोगे। अगर मैं यहाँ पे देखते हो बारह को मैं पाँच से मल्टीप्लाई करता हूँ, बारह पंचे साठ, और साठ को मैं किससे करूँगा, चार से।
तो आप देखोगे सात चक्को अट्ठाईस, तो यहाँ पे आप देखोगे साठ माइनस अट्ठाईस कितना होता है, तो आपको मिलेगा बत्तीस होता है। तो सेम पैटर्न मैं सेकेंड रो में लगाऊंगा, सत्रह को पाँच से मल्टीप्लाई करूँगा, सत्रह पंचे पिचासी और तेरह को चार से, तेरह चक्को बावन, पिचासी माइनस बावन करूँगा तो आप देखोगे पाँच में से दो तीन, आठ में से पाँच तीन, थर्टी थ्री मिल गया। तो सेम मैं यहाँ पे करूँगा, चौदह पंचे सत्तर माइनस आठ चक्को बत्तीस, तो सत्तर में से मैं बत्तीस माइनस करूँगा तो मुझे कितना मिल जाएगा यहाँ पे ट्वेंटी थर्टी एट मिल जाएगा, ठीक है, थर्टी एट मिल जाएगा, जो कि आपका फर्स्ट ऑप्शन है। तो अब ये पैटर्न आप ध्यान में ज़रूर रखना कि किसी नंबर को दोनों नंबर को मल्टीप्लाई करके माइनस करके आपको थर्ड नंबर मिल सकता है या प्लस करके भी आपको मिल सकता है। तो ये पैटर्न आप ध्यान में रखेंगे, कहीं ना कहीं आपको यही पैटर्न मिलेंगे क्योंकि ये पैटर्न सबसे ज़्यादा पूछे जा रहे हैं। इससे पहले missing number के अगर आपने क्वेश्चन आपने क्वेश्चंस की प्रैक्टिस की होगी, मैंने प्लेलिस्ट बनाई हुई है टॉपिक वाइज, तो मेन्स के लिए सभी उन क्वेश्चनों की प्रैक्टिस करना वो सबसे इंपॉर्टेंट है, तो उनकी प्रैक्टिस आप वहाँ से करना सभी टॉपिक वाइज, तो वहाँ से कर सकते हैं। उनका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा। तो इसका राइट आंसर आपका क्या है, अड़तीस है। तो यहाँ पे कमेंट करना है जिनके सभी क्वेश्चंस हो गए, पाँच के पाँच क्वेश्चंस जिन्होंने किए वो भी कमेंट करना। बाकी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो, क्योंकि जितना ज़्यादा शेयर करोगे जितना ज़्यादा आपका लोग देखेंगे तो मैं और भी आपके लिए वीडियो लाते रहूँगा, ठीक है। तो वीडियो को शेयर करना आपका काम है, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बाकी क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करते रहें, ठीक है। आप वेट ना करें कि नेक्स्ट वीडियो आएगी तो तभी मैं प्रैक्टिस करूंगा, क्योंकि मैं ऑलरेडी करा चुका हूं इतने सारे क्वेश्चंस हर टॉपिक के। आप ये मत सोचो कि यार और भी वीडियो आते जाएँ आते जाएँ आते जाएँ, वहाँ से करो, लेकिन कम से कम आप जिन्हों जो मैंने करवाया हुआ है उनकी तो प्रैक्टिस करो, ठीक है। टॉपिक वाइज प्लेलिस्ट मैंने बनवाई हुई है, वहाँ से आप क्वेश्चंस करोगे, जितने ज़्यादा क्वेश्चन की प्रैक्टिस करोगे आपको फ़ायदा मिलेगा, तो वहाँ से आप कर सकते हो। हर टॉपिक की मैंने करवाई हुई है और जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है उनकी सबसे ज़्यादा वीडियो है और उन्हीं में आप फंस रहे होगे, क्योंकि प्री में आपने देख लिया होगा कि कौन से क्वेश्चन आपको प्रॉब्लम कर रहे हैं, तो उन्हीं की आपको प्रैक्टिस करनी है। तो इस वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं, बाकी आप क्वेश्चन की प्रैक्टिस करते जाओ। अभी मैं आगे सेट्स भी लाऊंगा, ठीक है, प्रैक्टिस सेट लेके आऊँगा मैं रीजनिंग के, तो वो भी मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। बाकी टॉपिक वाइज मैंने बनवाया है, उनकी आप प्रैक्टिस करें।